हेलो फ्रेंड्स, मैं कुंदन कुमार आप सभी के एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Villagers Concept में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो लेके आए हैं वो रुक्मिणी प्रकाशन के तरफ से जो बिहार पुलिस सिपाही भर्ती 2023 में जो New Vacancy आया हुआ है इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पद के लिए, उसके लिए जो मॉडल सेट निकाला गया है रुक्मिणी प्रकाशन के तरफ से, उसका टेस्ट सीरीज आठ लेके आए हैं। इससे पहले हम लोग अ, सात टेस्ट सीरीज जो है वो लगा चुके हैं। अगर आप लोग उस सातों टेस्ट सीरीज का वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप लोग देख लीजिए, या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी जाके आप लोग उसको देख सकते हैं। अगर उसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए Villagers Concept से, और वहाँ से जाके उसको डाउनलोड करके आप लोग देख सकते हैं। अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन बगल में उसका उसको जरूर दबा लीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज आठ का पहला क्वेश्चन, और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन है कि भारत का केंद्रीय औषधीय अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका लखनऊ। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सात मार्च 2023 को नागालैंड में पांचवीं बार मुख्यमंत्री का पदभार किसने संभाला है? तो इसका सही आंसर है आपका option number A Neiphiu Rio. Neiphiu Rio जो है नागालैंड के पांचवीं बार मुख्यमंत्री बने हैं। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित धातुएं होती है, यानी कि जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित कौन-कौन सी धातुएं होती है? तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए, तांबा, जस्ता और निकेल जो है जर्मन सिल्वर में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि मरकरी यानी कि पारा क्या है? मरकरी यानी कि पारा क्या है? तो मरकरी है एक द्रव धातु। क्या है? एक द्रव धातु है। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए, नीचे दिए ईंधन में से इसमें सर्वाधिक ऊष्मीय मान है किसका? तो इसका जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर डी प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वह है कि प्रदूषकों के रूप में फिनोलिक्स को गंदे पानी से किसका प्रयोग करके निकाला जा सकता है? तो सही आंसर है बहुलक अधिशोषक। बहुलक अधिशोषक ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह में दिया हुआ है कि नाइट्रोजन किसका अनिवार्य घटक होता है? इसका जो सही आंसर है वो है प्रोटीन का। नाइट्रोजन किसका अनिवार्य घटक होता है? तो प्रोटीन का घटक होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है अपनी खिचड़ी अलग पकाना का अर्थ बताइए। तो इसका जो सही आंसर है वो है सबसे अलग रहना। सबसे अलग रहना ही इस मुहावरे का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर में है कि एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में महमूद गजनवी का अंतिम अभियान था क्या? तो इसका जो सही आंसर है वह है सिंध। सिंध पर आक्रमण जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह दिया हुआ है कि उदास शब्द का बहुवचन क्या है? इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, उदास। उदास इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस में है कि अनुचित जोड़े को छांटिए, तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर बी, तूती बोलना मतलब विरिक्त होना, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आइए हम लोग अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। कह रहे हैं कि दिए गए वाक्य को शुद्ध करें, मोहन ने पुस्तक पढ़ा, तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका option number B, option number B यानी कि मोहन ने पुस्तक पढ़ी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी वन नंबर कि निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, आर्द्रता के बढ़ने पर वायु में ध्वनि वेग कम हो जाता है, यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस कि एक मकान में दो बल्ब लगे हैं, उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकाश देता है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसका जो कथन है वो ऑप्शन नंबर डी यानी कि कम प्रकाश वाले बल्ब बल्ब में रजिस्टेंस अधिक है, यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है तेईस नंबर कि प्रक्षेप गति की स्थिति में कहाँ कोणीय संवेग न्यूनतम होता है, तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए, प्रारंभिक बिंदु पर, प्रारंभिक बिंदु इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस में है कि जल से भरे एक बाल्टी चार मीटर त्रिज्या के ऊर्ध्ववृत्त में इस प्रकार घुमाई जाती है कि जल नीचे नहीं गिरता, एक चक्कर का अधिकतम समय लगेगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि चार second. Next question twenty five number में है कि बल की भौतिक अनिर्भरता अनिर्भरता परिणाम है किसका, तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका गति के प्रथम नियम का, गति के प्रथम नियम का इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर, यदि सरल लोलक को चंद्रमा पर ले जाए तो इसके कंपनों की आवृत्ति क्या हो गई, तो इसका सही आंसर है घटेगी, क्या हो जाएगी, घट जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty seven, question number twenty seven में है कि स्प्रिंग की स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम है जब यह है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वास्तविक लंबाई पर, वास्तविक लंबाई पर। नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर है कि जब किसी द्रव का ताप बढ़ाया जाता है तो इसका पृष्ठ तनाव क्या होगा, तो इसका पृष्ठ तनाव जो है घटता है, पृष्ठ तनाव इसका क्या होगा, घट जाएगा। अगला क्वेश्चन है 29 नंबर कि एक समान वृत्तीय गति में त्वरण होता है क्या, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, परिमाण में नियत व त्रिज्या के अनुदिश भीतर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीस नंबर में कि द्रव से भरे पात्र की तली पर दाब निर्भर नहीं करता है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, तली के क्षेत्रफल पर, तली के क्षेत्रफल पर। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है इकतीस नंबर कि वार ऑफ लंका के लेखक कौन है, तो इसका सही आंसर है Amish Tripathi, option number A इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है बत्तीस नंबर कि महरौली के लौह स्तंभ पर कौन सा नाम उत्कीर्ण है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा चंद्र, चंद्र इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन कि G twenty tourism working group की बैठक भारत की अध्यक्षता में कहाँ आयोजित हुई, तो सही आंसर है श्रीनगर में। कहाँ आयोजित हुई, श्रीनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस नंबर कि कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता था, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा Sheikh Nizamuddin Auliya, option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा।
उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number thirty five, question number thirty five में है कि तथाकथित कुप्रशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? सही आंसर है Lord William Bentinck. Option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। उसके बाद जो छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुई, सही आंसर है इसका लॉर्ड एलनबरो के समय में। लॉर्ड एलनबरो के समय में अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुई। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number thirty seven, question number thirty seven में है कि चोल शासन किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक, दो और चार। एक में दिया है ग्राम शासन व्यवस्था, दो में है नटराज की मूर्ति और चार में है मंदिर के गोपुरम के लिए। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आइए हम लोग अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty eight. Thirty eight में दिया हुआ है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका बहत्तर। बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। उसके बाद उनचालीस नंबर क्वेश्चन में है कि समन्वित बाल विकास परियोजना यानी कि आईसीडीएस के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक सम्मिलित नहीं है? तो सही आंसर है परिवार नियोजन। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चालीस नंबर है कि निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश के आधार पर संविधान सभा का गठन किया गया था? इसका जो रही सही आंसर है वह है आपका option number B cabinet mission योजना। कैबिनेट मिशन योजना इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतालीस नंबर में कि संविधान की प्रस्तावना में वर्णित लोकतंत्र को किस रूप से स्वीकार किया गया है? तो सही आंसर है उपर्युक्त सभी, यानी कि ए में दिया है राजनीतिक लोकतंत्र, बी में है आर्थिक लोकतंत्र और सी में है सामाजिक लोकतंत्र। तो उपर्युक्त तीनों जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं हम लोग बयालीस नंबर। बयालीस नंबर क्वेश्चन में है कि भारतीय संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था से प्रभावित है? इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी कनाडा देश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर कि मंत्री परिषद से पद त्याग करने के लिए मंत्री अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करके करता है? इसका जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति। राष्ट्रपति इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर नंबर कि भारत में निम्न में से निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना में अर्थव्यवस्था के समाजवादी स्वरूप को अपनाया गया? तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका option number A. Option number A दूसरी पंचवर्षीय योजना इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सौर मंडल का कौन सा ग्रह द्रव्यमान, आकार व घनत्व में पृथ्वी के लगभग समान है? तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए शुक्र, यानी कि वीनस। उसके बाद अब आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, तिरुवनंतपुरम में स्थित है क्या? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number C Vikram Sarabhai अंतरिक्ष केंद्र, यानी कि वी एस एस सी। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सेवन नंबर की अंगूर में पाया जाता है कौन सा अम्ल? इसका जो सही आंसर है वह है आपका option number C tartaric acid. अंग, अंगूर में टार्टरिक एसिड पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 कि निम्नलिखित में से कौन पादप हार्मोन है? इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी जिबरले जिब्रेलिन्स। जिब्रेलिन्स जो है ये पादप हार्मोन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49 कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप से संबंधित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रेटिनॉल। रेटिनॉल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है पचासवां नंबर क्वेश्चन कि विश्व पशु दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चार अक्टूबर को। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन कि टिटनेस बीमारी निम्नलिखित के कारण होती है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जीवाणु, यानी कि बैक्टीरिया के द्वारा जो है टिटनेस बीमारी हो जाती है। अगला क्वेश्चन बावन नंबर है कि पृथ्वी की सतह में आमतौर पर दो तत्व पाए जाते हैं। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी सिलिकॉन व ऑक्सीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, अग्निशामक से निकलती है क्या? इसका जो सही आंसर वो है आपका option number C carbon dioxide, C O two निकलती है। नेक्स्ट है 54 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी वायु में मैग्नीशियम तार का जलना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 में है निम्नलिखित अणुओं में से एक सिग्मा तथा पाई बंध एक बनाते हैं। इसका सही आंसर है option number A oxygen. Oxygen इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 56 पंचशील किस वर्ष में प्रतिज्ञापित किया गया था? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी। पंचशील समझौता जो है भारत और चीन के बीच हुआ था 1954 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57 नंबर की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? तो ये है सभी, यानी कि ए में अक्षांश, बी में पवन की दिशा और सी में समुद्र की निकटता। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 में है कि टाटा आईपीएल 2023 में पूरे टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन बनाने हेतु किस खिलाड़ी ने ऑरेंज कैप अवार्ड जीता है? इसका सही answer option number A Shubman Gill. Shubman Gill जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। गुजरात टाइटंस के ओपनर शुभमन गिल जो है टाटा आईपीएल 2023 में सबसे अधिक रन मारे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 59 नंबर कि जॉन मेनार्ड कीन्स के अनुसार रोजगार निर्भर करता है किस पे? इसका जो सही आंसर है वह है आपका प्रभावी मांग पर। प्रभावी मांग पर इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 60 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका जो सही आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नीति निर्देशक तत्वों का पालन करने के लिए सरकार को बाध्य किया जा सकता है। अब आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 61। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति से पहले मुख्य न्यायाधीश से विचार विमर्श करना राष्ट्रपति के लिए क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए बाध्यकारी। बाध्यकारी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62 कि राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, केंद्रीय मंत्रिमंडल। केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा जो है राष्ट्रपति राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार किया जाता है। नेक्स्ट है 63 की जिम्बाब्वे का पुराना नाम क्या है? इसका जो सही आंसर है वह है दक्षिण रोडेशिया। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 64 है, निम्नलिखित में से कौन सी चक्रवाती हवा चीन सागर में चलती है? इसका जो सही आंसर है वह है option number C, typhoon. Typhoon इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 65। Question number 65 में है, भारत में थोक कीमत सूचकांक में निम्नलिखित मदों में से किसका अधिकतम भार है? इसका जो सही आंसर है वह है विनिर्मित उत्पाद। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है question number question number 66 कि मांग के नियम के अनुसार, मांग के नियम के अनुसार इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कीमत बढ़ने पर मांग घटती है। कीमत कीमत बढ़ने पर मांग घटती है, सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है question number sixty seven. Question number sixty seven में दिया है कि बुरी मुद्रा अच्छी मुद्रा को चलन से बाहर कर देती है, यह कथन किस नियम से जुड़ा हुआ है? तो यह जुड़ा हुआ है आपका ग्रेसम के नियम से, ग्रेसम का नियम इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 68 में है, मेघालय एक पूर्णतः जनजातीय राज्य है जिसमें निम्नलिखित जनजाति समूह है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खासी, जयंतिया और गारो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अब आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 69। अगला क्वेश्चन है कि सूरीनाम की राजधानी कहाँ है? इसका जो सही आंसर है वह है आपका option number option number C, पारा पारामिरिबो। पारामिरिबो जो है सूरीनाम की राजधानी है। अगला क्वेश्चन सत्तर नंबर है, फाइलेरिया रोग का कारण क्या है? तो फाइलेरिया रोग का कारण है गोल कृमि। गोल कृमि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है question number seventy one. Question number seventy one में है फूलगोभी है एक क्या? तो फूलगोभी एक पुष्पक्रम है। फूलगोभी क्या है? एक पुष्पक्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन 72 में है कि पैरामीशियम में पाए जाने वाले केंद्रक की संख्या होती है कितनी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो। पैरामीशियम में पाए जाने वाले केंद्र की संख्या कितनी होती है? तो दो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73 कि मुद्रा संकुचन की अवस्था में मुद्रा की क्रय शक्ति क्या होती है? तो मुद्रा की जो क्रय शक्ति है वह बढ़ जाती है। क्या होती है? बढ़ जाती है। अगला क्वेश्चन आइए देखते हैं अब 74 नंबर 74 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, जहां रिजर्व बैंक की शाखाएं नहीं होती वहां उसका प्रतिनिधित्व करता है कौन? इसका सही आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। कौन करता है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75, व्यापारिक वैसलीन किससे निकाला जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पेट्रोलियम से। पेट्रोलियम से क्या निकाला जाता है? व्यापारिक वैसलीन। नेक्स्ट क्वेश्चन 76 में है कि मन, उसके बाद खाली जगह है तो कठौती में फिर खाली जगह है, मुहावरे को पूर्ण करें। इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका option number A. Option number A इस क्वेश्चन का राइट होगा।
क्या है कि मन, उसके बाद जो खाली जगह यहाँ पे हो जाएगा चंगा, क्या हो जाएगा? चंगा हो जाएगा। और उसके बाद जो ये दूसरा खाली जगह है वह यहाँ पे हो जाएगा गंगा, यानी मन चंगा तो कठौती में गंगा। मुहावरे को पूर्ण करने के लिए जो बोल रहा है वो यही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन कि समानार्थी शब्द का कौन सा जोड़ा सही नहीं है। इसका सही answer option number D, option number D यानी कि कमल, अम्बु और आब इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 78 में है कि पैसे ही आदमी की इज्जत है के लिए उचित लोकोक्ति का चयन करें। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, जर है तो नर नहीं, नर नहीं तो खंडहर, इस क्वेश्चन का यही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79 कि कौन सी रचना मधुर भंडारी की नहीं है। तो ये है आपका पिंजरे की उड़ान, पिंजरे की उड़ान इनकी रचना नहीं है। नेक्स्ट है 80 नंबर कि मुकुल का समानार्थी चुनिए। सही आंसर है कली, कली जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 81 कि अधिक पैदावार वाले पौधे तैयार किए जा सकते हैं किसके द्वारा। तो सही आंसर है संकरण के द्वारा, संकरण के द्वारा। नेक्स्ट है 82 में कि उस स्थिति में एक जैसा जोड़ा पैदा होता है जब क्या होता है। तो सही आंसर है बी, एक निषेचित अंडे के दो टुकड़े जब हो जाते हैं तो एक जैसा जोड़ा पैदा होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग 83 नंबर, इसमें है कि सैक यानी लाइकेन है क्या। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी सहजीवी, सहजीवी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला है 84 नंबर, निम्न में से कौन सी शाखा जीवित जीवों की उन्हीं जातियों की अपने निर्जीव परिवेश के साथ अंतःक्रिया से संबंधित है। इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए स्वपारिस्थितिकी, स्वपारिस्थितिकी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अब आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 में है कि नीचे लिखी कौन सी प्रक्रिया वायु को प्रदूषित नहीं करती है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी प्रकाश संश्लेषण। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन 86 नंबर कि किस राज्य की सरकार ने अपने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत ग्राम विकसित करने का निर्णय लिया है। इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड, उत्तराखंड इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87 कि निम्न में से किसे आगामी तीन वर्षों के लिए प्रधानमंत्री कार्यालय की नई निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये नियुक्त किया गया है श्वेता सिंह को, श्वेता सिंह को नियुक्त किया गया है। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 में दिया हुआ है कि भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस, किस काल पर आधारित है। तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर सी शक काल, शक काल इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये था टेस्ट सीरीज आठ का सारे के सारे GK GS current affairs और हिंदी का क्वेश्चन। उम्मीद है कि आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत अच्छा लगा होगा क्योंकि ये काफ़ी अच्छे लेवल का क्वेश्चन था। अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे telegram channel से जुड़ जाइए, वहाँ से आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फिर नेक्स्ट टेस्ट सीरीज में दोबारा फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।